नमस्कार and I welcome everyone on ShrinathJi Astrology. तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा के सभी बारह घरों के अंदर किस तरह के रिजल्ट्स आते हैं, किस तरह के चंद्रमा के प्रभाव रहते हैं, चंद्रमा का प्लेसमेंट डिफरेंट डिफरेंट हाउसेस के अंदर रहता है, तो किस तरह के हम रिजल्ट्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो इसी के ऊपर ये वीडियो रहने वाला है। और काफ़ी डिटेल के अंदर हम सारे हाउसेज यहाँ पर कवर करेंगे, फर्स्ट हाउस से लेकर ट्वेल्थ हाउस तक जो हमारे मून के रिजल्ट्स हैं उनके ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को अपने स्टार्ट करते हैं और आज चंद्रमा की बात करेंगे और हम सारे हाउसेस के अंदर ये देखते हैं कि चंद्रमा किस तरह से हमें रिजल्ट देते हैं हमारे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, प्रेजेंटेशन के ऊपर हम लोग चलते हैं और डायरेक्टली प्रेजेंटेशन से हम लोग समझना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अभी हम लोग जो है result of moon in twelve houses. तो जैसा कि देखिए हम सबको पता है कि हमारे जो चंद्रमा होते हैं ये कहीं ना कहीं अ, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल चंद्रमा प्ले करते हैं हमारी लाइफ के अंदर। और चंद्रमा हम सबको पता है कि हमारे मन के कारक ग्रह होते हैं, यानी कि जो हमारा मन होता है, हमारा जो माइंड होता है, तो माइंड के जो कारक ग्रह होते हैं हमारे, वो कहीं ना कहीं हमारे चंद्रमा होते हैं, मन को रिप्रेजेंट करते हैं हमारे चंद्रमा। तो जिस भी घर के अंदर चंद्रमा हमारे जाएँगे, जिस भी घर के अंदर चंद्रमा हमारे जाकर बैठेंगे, उस हाउस से रिलेटेड कोई ना कोई यूनिक चीज आपके साथ में जरूर होगी। तो बिल्कुल अ, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे प्रिडिक्शंस इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं। चंद्रमा की पोजीशन को लेकर काफी सारी चीजों पर हम लोग बात करेंगे। तो मेनली देखिए जो मन होगा हमारा, चंद्रमा जिस भी घर में बैठेंगे तो हमारा जो एक इंक्लिनेशन है, हमारा अगर हम बात करें कि हमारा जो इंक्लिनेशन है उस घर की तरफ बहुत ज्यादा रहेगा जिस घर में हमारे चंद्रमा बैठे होंगे। और हमारा जो इंटरेस्ट है, हमारा इंटरेस्ट भी हमारा काफी ज्यादा उस घर से जुड़ी हुई चीजों को करने का करेगा जिस भी घर के अंदर चंद्रमा हमारे बैठे होंगे। तो देखिए चलिए फर्स्ट हाउस के साथ स्टार्ट करते हैं कि चंद्रमा किसी की कुंडली में अगर फर्स्ट हाउस के अंदर बैठे हैं तो किस तरह के रिजल्ट्स हमें चंद्रमा देंगे। तो देखिए चंद्रमा जब भी हमारे फर्स्ट हाउस के अंदर आ जाते हैं, जब भी चंद्रमा फर्स्ट हाउस के अंदर आएँगे तो देखिए सबसे पहली बात तो कि ये जो कलर है यहाँ पर नेटिव का जो कलर है काफी ज्यादा देखिए फेयर बनाते हैं। अगर चंद्रमा एफ्लिक्टेड नहीं है, टेंटेड नहीं है, तो जो कलर होगा नेटिव का बहुत ज्यादा फेयर होगा, यानी कम्प्लेक्शन जिसको हम कहते हैं, कम्प्लेक्शन बहुत अच्छा होगा इंसान का। और चंद्रमा लग्न के अंदर होते हैं तो इंसान का जो एक नेचर होता है बड़ा मदरली टाइप का नेचर होता है, यानी कि नेचर के अंदर थोड़ी सी बहुत ही ज्यादा प्योरिटी एक रहती है, थोड़ा सा इनोसेंस इंसान के नेचर के अंदर रहता है, क्योंकि जो चंद्रमा है हमारे कहीं ना कहीं वो मदर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मदर की तरह इंसान का जो नेचर है, हमेशा लोगों की केयर करने वाला नेचर इंसान का हो जाता है, हमेशा लोगों के बारे में सोचने वाला, लोगों को नर्चरिंग का जो एक नेचर होता है कि लोगों की देखभाल करना, जिन लोगों से आप मिल रहे हैं उन लोगों के बारे में अच्छा सोचना, तो ये सारी चीजें आती हैं।
लेकिन देखिए चंद्रमा जो होते हैं हर ढाई दिन के अंदर लगभग अपनी राशि जो है वो चेंज कर लेते हैं, इसलिए जो मन होता है थोड़ा सा यहाँ पर अनस्टेबिलिटी भी चंद्रमा लेकर आते हैं हमारे मन के अंदर, थोड़ा सा मन को चंद्रमा अनस्टेबल भी कर देते हैं, क्योंकि अब चंद्रमा लग्न के अंदर बैठे हैं, वो हर ढाई दिन के अंदर राशि बदल रहे हैं, तो आपको मूड स्विंग्स जो है यहाँ पर काफी ज्यादा देखने को मिल सकते हैं। आपका जो मूड है वो बार बार थोड़ा सा चेंज हो सकता है, तो मूड स्विंग्स हमें देखने को मिल सकते हैं। अब अगर ये चंद्रमा कहीं से एफ्लिक्शन में आ गया, जैसे यहाँ पर शनि बैठ के फोर्थ हाउस में टेंथ दृष्टि से आ, हमारे चंद्रमा को देख ले, राहु नाइन्थ हाउस में बैठकर चंद्रमा को देख ले, अगर इस तरह की कंडीशन आ जाती है तो कहीं ना फिर ये हमारे माइंड के अंदर चंद्रमा जो है हमें थोड़ा सा ओवर थिंकिंग वगैरह के कॉम्बिनेशन भी हमारे बना देते हैं, अगर इनको नेगेटिव प्लैनेट्स अगर देख लेते हैं। लेकिन अगर यहीं पर इन्हें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव प्लैनेट्स देख लेते हैं, जैसे कि इन्हें जुपिटर देख लेते हैं या मरकरी वीनस अगर चंद्रमा को देख लेते हैं, तो इनका ऐसा जो पर्सन होता है वो बहुत ही ज़्यादा फिर आ, काफ़ी ज़्यादा विजडम को कैरी करता है। अगर जुपिटर चंद्रमा को देख रहा है, मरकरी वीनस देख रहा है, तो विजडम को कैरी करने वाला, स्पिरिचुअलिटी को फॉलो करने वाला भी ऐसा पर्सन बहुत ज़्यादा तरीके के साथ में बन जाता है। तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे जब चंद्रमा हमारे कुंडली के फर्स्ट हाउस के अंदर होंगे, तो आप भी ज़रूर चेक करिएगा। और ये देखिए बहुत अच्छी सिंपल प्रेडिक्शन भी है कि किसी का चंद्रमा अगर अनटेंटेड है, पाप ग्रहों से प्रभावित नहीं है, शनि राहु मंगल से, और अगर वो जुपिटर के साथ लग्न में बैठा हुआ है या जुपिटर से दृष्ट होकर लग्न में बैठा हुआ है, तो आपको जो नेटिव है, नेटिव का जो कलर है काफी ज्यादा फेयर मिलेगा, कॉम्प्लेक्शन आपको काफी ज्यादा अच्छा मिलेगा नेटिव का। Moon अगर देखिए सेकंड हाउस के अंदर हमारे चार्ट के अंदर आ जाते हैं, अगर हमारा जो कुंडली का बर्थ चार्ट है, चंद्रमा सेकंड हाउस के अंदर अगर हम हमारे अगर हैं, तो देखिए सेकंड हाउस के अंदर जब चंद्रमा आएंगे तो इंसान का जो मन है देखिए काफी ज्यादा Finance की तरफ काफी ज्यादा इंसान का मन करेगा। इंसान का जो मन है काफी ज्यादा जो रुपया पैसा है, वेल्थ है, तो वेल्थ की तरफ पर्सन काफी ज्यादा अट्रैक्टिव रहेगा। सेकंड हाउस हमारा स्पीच का भी होता है, तो कहीं ना कहीं जो स्पीच है ऐसे पर्सन की, स्पीच के लिए भी उसका पर्सन का जो मन है काफी ज्यादा करेगा कि कहीं ना कहीं जाकर स्पीच दे देते हैं, कुछ बोलते हैं। परिवार में काफी ज्यादा इंसान का जो मन है, फैमिली में इंसान का जो डिवोशन है काफी ज्यादा फैमिली की तरफ भी जाएगा। सेकंड हाउस में अगर किसी के Moon है तो देखिए Moon कहीं ना कहीं हमारे परिवार के साथ में रिलेशन है, वेल्थ है, Finance है, इन सबको दिखाते हैं, होटल एंड रेस्टोरेंट को दिखाते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा जो पर्सन है वो होटल रेस्टोरेंट के बिजनेस की तरफ भी जा सकता है, Moon सेकंड हाउस में होता है तो। और कहीं ना कहीं देखिए ऐसे पर्सन को नए नए कपड़े पहनने का भी शौक हो सकता है, क्योंकि देखिए सेकंड हाउस जो है वो नेचुरली शुक्र का हाउस होता है, जो कि अपैरल्स को डिनोट करता है, लग्जरियस आइटम्स को डिनोट करता है। तो इंसान के मन के अंदर लग्जरियस आइटम्स को खरीदने की, नई नई गाड़ियां लेने की, नया नया बंगला लेने की, नए नए कपड़े लेने की, घर में फैंसी आइटम्स लेने की, ये सारी तरह की जो चीज़ें हैं इंसान के मन के अंदर ये सारी चीजें आती हैं जब इन चंद्रमा सेकंड हाउस के अंदर होता है। और इंसान का मन हमेशा रहेगा कि कहीं ना कहीं से देखिए पैसा आता रहे, बैंक बैलेंस जो है हमेशा अच्छा चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अगर देखिए ऐसे पर्सन का जिसका चंद्रमा सेकंड हाउस में है और वो टेंटेड है, टेंटेड है यानी कि शनि के साथ बैठ गया, राहु के साथ बैठ गए हैं, या फिर मंगल के साथ बैठ गए हैं, केतु के साथ बैठ गए हैं, तो कहीं ना कहीं इन सारी चीजों के अंदर Finance है, वेल्थ है, अपैरल्स है, लग्जरीज आइटम है, तो इनके अंदर थोड़ा सा एफ्लिक्शन जरूर दे सकते हैं। और अगर अच्छे प्लेनेट के साथ में बैठे हैं, पापी प्लेनेट्स के साथ में नहीं बैठे हैं, तो फिर इन सारी चीजों में बढ़ावा दे सकते हैं। जैसे जुपिटर के साथ बैठ जाएं, वीनस के साथ बैठ जाएं, तो बढ़ावा भी इन सब चीजों में दे सकते हैं। चंद्रमा हमारा सेकंड हाउस के अंदर आ जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और थर्ड हाउस की बात करते हैं। उससे पहले एक बहुत छोटा सा अनाउंसमेंट कि हम लोग अभी सिक्स वीक्स का ज्योतिष फंडामेंटल कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं, specially design for beginners. Beginners के लिए जो लोग एस्ट्रोलॉजी में नए हैं और एस्ट्रोलॉजी को बेसिक से सीखना चाहते हैं, तो उनके लिए प्रिडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी का कोर्स हम लोग सिक्स वीक्स का कोर्स लेकर आए हैं, जो कि एटीन सितंबर से ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर तक ये कोर्स हमारा चलेगा। सिक्स वीक्स का कोर्स है और इसकी वीकली टू क्लासेस होंगी, eight thirty P M to ten P M, और इसकी रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल रहेगी कोर्स की। तो अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर हमसे बात कर सकते हैं। देखिए minimum we are only taking twenty seats because देखिए काफ़ी रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी कोर्स के हो चुके हैं और हम लोग काफ़ी ओनली ट्वेंटी सीट्स अभी ले रहे हैं इसके अंदर, बिकॉज ताकि हम इंडिविजुअल स्टूडेंट्स के ऊपर फोकस कर पाएँ। तो अगर आप भी वैदिक प्रिडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजी को कोर्स से सीखना चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजी लर्न कर रहे हैं लेकिन अभी भी प्रिडिक्शन करने में स्ट्रगल करते हैं, तो ज़रूर ये कोर्स आपके लिए है, ज़रूर इसे ज्वाइन करिएगा और अपनी एस्ट्रोलॉजी लर्निंग जर्नी को आगे बढ़ाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चंद्रमा थर्ड हाउस की बात करते हैं। अगर हम मून थर्ड हाउस की बात करें हमारा, कि थर्ड हाउस में किस तरह से जो मून है हमारा रिजल्ट हमें लाकर देगा, तो देखिए चंद्रमा जब भी थर्ड हाउस के अंदर हमारे आएंगे तो कहीं ना कहीं थर्ड हाउस देखिए नेचुरली मरकरी का हाउस होता है, तो इंसान का जो मन है वो नेटवर्किंग की तरफ बहुत ज्यादा जाएगा। इस केस के अंदर इंसान का जो मन है वो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन की तरफ जाता है, नेटवर्किंग है, कम्युनिकेशन है, इंसान का मन यहाँ पर जाएगा। सिबलिंग्स से ना देखिए ऐसे पर्सन को बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो सकती है। अगर चंद्रमा टेंटेड नहीं है तो सिबलिंग से बहुत ज़्यादा प्यार हो सकता है। अब मून जब भी थर्ड हाउस में होता है तो ट्रैवलिंग देखिए इंसान की लाइफ में बहुत ज़्यादा होती है, ट्रैवलिंग से जुड़कर ऐसा इंसान काफ़ी काम करता है। और ऐसे इंसान की हॉबीज़ भी देखिए बहुत ज़्यादा होती हैं, हॉबीज़ को डेवलप करने के लिए भी जगह बहुत अच्छी होती है। हॉबीज़ हो गए इंसान के जो नेचुरल टैलेंट्स हैं, तो नेचुरल टैलेंट्स को भी डेवलप करने का ऐसे पर्सन के अंदर शौक होता है, स्किल्स होती हैं। और ऐसा पर्सन देखिए हमेशा लोगों से बात करना चाहेगा, कुछ कम्युनिकेशन से जुड़ के करना चाहेगा, नेटवर्किंग करना चाहेगा। मार्केटिंग ऐसे पर्सन के लिए बहुत अच्छी रहेगी, मार्केटिंग में ऐसे पर्सन का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं अगर थर्ड हाउस के अंदर हमारे मून आ जाते हैं।
फोर्थ हाउस के अंदर देखिए अगर Moon हमारे आ जाते हैं तो देखिए Moon जो है, अब देखिए Moon हमने जैसे बात किया था मन के कारक होते हैं और सेटिस्फेक्शन के कारक होते हैं। तो जैसे जो थर्ड हाउस में बात करी तो मन हमारा अगर Moon थर्ड हाउस में है तो अगर आप ये सारे काम करोगे तभी आपका मन सेटिस्फाई होगा। सेटिस्फेक्शन के लिए आपको ये सारे काम करने पड़ेंगे, नेटवर्किंग, कम्युनिकेशन, सिबलिंग, ट्रैवलिंग। ये आप ये खुद देखते भी होंगे कि जब तक आप ये काम कर रहे हैं तभी आपका जो मन है वो सेटिस्फाई हो रहा है, स्टेबल हो रहा है, एक पीसफुल, अ, महसूस कर रहा है। और अगर आप ये सब चीज़ें नहीं करेंगे तो उतना अच्छा आपके लिए नहीं रहेगा। जैसे Moon अभी चौथे घर में है तो ऐसे पर्सन का देखिए मदर के साथ में रिलेशन जो होता है बहुत अच्छा रहता है, या मदर के साथ में इसकी हमेशा एक बॉन्डिंग अलग रहती है, बॉन्डिंग जो पर्सन की होती है। Moon अगर टेंटेड नहीं है तो बहुत अच्छा रिलेशन होगा, और Moon टेंटेड है तो थोड़ा सा मदर की हेल्थ आगे पीछे भी कर सकते हैं। प्रॉपर्टी में भी ऐसे पर्सन का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। Moon अगर यहाँ पर है तो ऐसा पर्सन जो होता है वो, अ, ट्री प्लांटेशन के ऊपर भी देखिए काम कर सकता है। मतलब कि जो थोड़ा सा, अ, हम कहते हैं ना कि ग्रीनरी, क्लीन इंडिया के ऊपर काम करना, ग्रीन इंडिया के ऊपर काम करना, तो ऐसा पर्सन सैनिटेशन के ऊपर भी बहुत ज़्यादा काम करता है। एग्रीकल्चर से भी ऐसा पर्सन जुड़ सकता है, बहुत अच्छा रहता है। व्हीकल्स, नए नए व्हीकल्स खरीदने में ऐसे पर्सन को बहुत इंटरेस्ट हो सकता है। और ऐसा पर्सन देखिए जिसका चंद्रमा फोर्थ हाउस में होता है, फोर्थ हाउस हैप्पीनेस का हाउस होता है, तो ऐसे पर्सन को जो हैप्पीनेस है वो घर में मिलेगी उसके। देखिए फोर्थ हाउस होम का होता है, तो जब तक ये पर्सन होम के अंदर रहेगा तब तक इसको हैप्पीनेस मिलती रहेगी, और जब ये घर से दूर चले जाएंगे तो इनको अच्छा नहीं लगेगा, और जो हैप्पीनेस है इनको लाइफ के अंदर मिलनी कम हो जाएगी या उनको उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो जब तक ये लोग घर के अंदर रह रहे हैं चंद्रमा तब तक बहुत हैप्पी है। तो ये लोग, इन लोगों के लिए बहुत अच्छा ये रहता है कि कहीं ना कहीं घर से, घर में रहकर ही कुछ काम करें, या फिर जो घर की सिटी है उसी सिटी के अंदर कोई बिजनेस करें, तो इनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये Moon फोर्थ हाउस की, हाँ यहाँ पर थर्ड और फोर्थ हाउस की हमने बात करी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए अगर हम आगे बात करें यहाँ पर, तो जैसे हमने अभी बात करी सिक्स वीक jyotish फंडामेंटल कोर्स की, यहाँ पर हमने बात करी, एक बार छोड़ा तो उसका डिटेल के ऊपर बात कर लेते हैं। एटीन सितंबर से ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर की वर्कशॉप है, सिक्स वीक की वर्कशॉप है हमारी। टोटल नंबर ऑफ क्लासेस फिफ्टीन रहेंगी। वेडनेसडे थर्सडे क्लास रहेगी eight thirty P M to ten P M. Medium of instruction will be Zoom. और इसके साथ में, अ, कुछ इसके जो मेन सिलेबस रहेगा हमारा, एक बार वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए जो वैदिक एस्ट्रोलॉजी के फंडामेंटल्स हैं कोर्स के अंदर हम लोग बहुत आ-, आसानी से बात करेंगे। क्रिएशन ऑफ हॉरिजन, हमारा जो हॉरिजन है, यूनिवर्स है, कैसे क्रिएट हुआ, कैसे हमारे जो नाइन प्लैनेट्स हैं वो बने, नाइन प्लैनेट्स का डिस्क्रिप्शन कैसा है हमारा, बाकी हमारी जो बारह राशियां हैं वो किस तरह से ओरिजिनेट होती हैं, बारह राशियां और जो बारह हाउसेज हैं किस तरह से ओरिजिनेट होते हैं, दशा सिस्टम क्या होता है हमारा एस्ट्रोलॉजी के अंदर, दशा सिस्टम के ऊपर काफ़ी डिटेल में हम लोग बात करेंगे। गोचर कुंडली जो बहुत इंपॉर्टेंट कुंडली है, चंद्र कुंडली बहुत इंपॉर्टेंट कुंडली है, इसके ऊपर बात करेंगे। रेट्रोग्रेड प्लैनेट्स, कंबस्ट प्लैनेट्स के ऊपर बात करेंगे, जो प्लैनेट की दृष्टियां होती हैं उनके ऊपर बात करेंगे। एस्ट्रोलॉजी रेमेडीज, आपकी लाइफ में जो भी परेशानी चल रही है, जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, उनके लिए रेमेडीज भी इस कोर्स के अंदर रहेंगी। और मेन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, हंड्रेड प्लस प्रेडिक्शंस आपको कोर्स के अंदर रहेंगी, hundred plus astrology remedies course के अंदर रहेंगी, और फिफ्टी प्लस प्रैक्टिस चार्ट्स भी आपको इसके अंदर मिलेंगे, वीकली असाइनमेंट्स भी आपको हम देंगे। तो अगर आप इस कोर्स को इनरोल करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप ज़रूर ये जो नीचे कॉन्टैक्ट नंबर है इस पर आप हमसे बात कर सकते हैं और कोर्स के अंदर इनरोल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा अगर फिफ्थ हाउस की बात करें, Moon अगर हमारा फिफ्थ हाउस के अंदर है तो किस तरह के हमें रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए जब चंद्रमा फिफ्थ हाउस के अंदर आएँगे तो कहीं ना कहीं जो मन है हमारा वो बच्चों के अंदर चला जाएगा। मन गया बच्चों के अंदर, क्योंकि देखिए जो Children है हमारा, जो फिफ्थ हाउस होता है वो Children का हाउस होता है। हमें कहीं ना कहीं स्टॉक मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा रुचि होती है ऐसे पर्सन की। ऐसा पर्सन जो होता है कहीं ना कहीं ऐसे पर्सन की जो डिसीजन मेकिंग पावर है, डिसीजन मेकिंग पावर ऐसे पर्सन की बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि नेचुरली सूर्य का हाउस है, वहां पर चंद्रमा जा रहे हैं, डिसीजन मेकिंग पावर इंप्रूव करते हैं ऐसे पर्सन की। और ऐसा जो पर्सन होगा चेहरे पे देखिए हमेशा ग्लो रहेगा ऐसे पर्सन के, क्योंकि चंद्रमा सूर्य के घर में जा रहे हैं, सूर्य के पास ग्लो है, ग्लो देखने को मिलेगा। बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा मन रहेगा, बच्चों के Children के अंदर मन रहेगा और ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। एजुकेशन जो होगी ऐसे पर्सन की देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। अगर चंद्रमा जुपिटर या वीनस का साथ मिल जाए, मरकरी का साथ मिल जाए, तो ऐसा पर्सन बहुत अच्छी एजुकेशन करता है। और अगर जुपिटर की दशा आ गई, पढ़ाई की एज में जुपिटर की दशा आ रही है, मरकरी की दशा आ रही है, तो बहुत अच्छी एजुकेशन भी ऐसे पर्सन की देखने को मिलती है। और देखिए जो ये हाउस होता है फिफ्थ हाउस, ये कहीं ना कहीं डिवाइन ब्लेसिंग्स का भी हाउस होता है। तो ये माना जाता है कि जिसका चंद्रमा फिफ्थ हाउस के अंदर होता है, तो क्योंकि चंद्रमा बेनिफिक प्लेनेट है, तो कहीं ना कहीं डिवाइन ब्लेसिंग्स भी ऐसे पर्सन के ऊपर रहती हैं। तो बहुत अच्छा प्लेसमेंट फिफ्थ हाउस के अंदर माना जाता है, बहुत ही ज्यादा बेनिफिक प्लेसमेंट इसको हम लोग मानते हैं। चंद्रमा देखिए छठे घर के अंदर किस तरह से रिजल्ट देंगे। अगर Moon सिक्स्थ हाउस के अंदर हमारे आ जाते हैं तो देखिए कहीं ना कहीं जब Moon छठे घर के अंदर आएंगे तो छठा घर रोग रेड़ शत्रु का होता है, तो कहीं ना कहीं इंसान को स्टमक इश्यूज परेशान करते हैं, पेट से जुड़ी बीमारियां ऐसे पर्सन को बहुत ज्यादा बीमार परेशान करती हैं। जॉब ओरिएंटेड ऐसा पर्सन होता है, जॉब करने का बहुत मन होता है ऐसे पर्सन का। सेवा ओरिएंटेड पर्सन होता है, सेवा में बहुत ज्यादा दिमाग रहता है। ऐसा पर्सन जो होता है लॉयर बनने के लिए भी उसके मन के अंदर विचार आते हैं कि लॉ से जुड़ के कोई काम कर ले। डॉक्टर बनने के लिए भी ऐसे पर्सन के अंदर काफी ज्यादा मन के अंदर थॉट्स आते हैं कि मैं डॉक्टर बन जाऊं। तो ये सब चीज़ों के लिए कॉम्बिनेशन ही बहुत अच्छा रहता है। बस पेट से जुड़कर चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओवरऑल देखिए थोड़ा सा यहाँ पर छठा घर हमें यहाँ पर हमें टफ प्लेनेट्स चाहिए होते हैं। Moon थोड़ा सॉफ्ट प्लेनेट है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर Moon है तो हम एनिमीज का जो सामना है शायद उतने अच्छे से ना कर पाए और हमारी लाइफ के जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं तो उनको उतने अच्छे से शायद हम सॉल्व ना कर पाए। लेकिन ओवरऑल जॉब में मन अच्छा रहेगा, सेवा में मन अच्छा रहेगा, लॉयर डॉक्टर बनने के लिए मन अच्छा रहता है। एनिमीज और कॉन्फ्लिक्ट्स का सामना ऐसा पर्सन उतने अच्छे से शायद नहीं कर पाता, तो ये है। लेकिन बाकी चीज़ों के लिए कॉम्बिनेशन अच्छा रहता है।
तो ये हमने बात करी। देखिए Moon सेवेंथ हाउस की बात करते हैं। अगर चंद्रमा सेवेंथ हाउस के अंदर आ जाता है हमारा तो फिर हमें किस तरह के रिजल्ट देंगे अगर Moon हमारा सेवेंथ हाउस के अंदर आ गया है। तो देखिए जब चंद्रमा सेवेंथ हाउस के अंदर आएगा तो कहीं ना कहीं जो मन है वो स्पाउस के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहता है। ऐसा जो पर्सन होता है वो बिजनेस ओरिएंटेड होता है, बिजनेस करने का ऐसे पर्सन का बहुत मन होता है। सेवेंथ हाउस भी देखिए ट्रैवलिंग से एसोसिएट होता है, तो ट्रैवलिंग करने का भी ऐसे पर्सन का बहुत ज़्यादा मन होता है। ऐसा पर्सन देखिए बहुत रोमांटिक होता है जिसका काफ़ी ज़्यादा फिफ्थ जो सेवेंथ हाउस है वहाँ पर Moon आ जाता है। लेकिन देखिए जो पार्टनर होता है, पार्टनर को थोड़ा सा अनस्टेबल बना देता है अगर हमारा जो Moon है सेवेंथ हाउस के अंदर आ जाता है। बट पार्टनर का जो कलर है वो भी, पार्टनर का कॉम्प्लेक्शन ये भी काफ़ी ज़्यादा, पार्टनर का कॉम्प्लेक्शन भी देखिए फेयर करता है अगर चंद्रमा सेवेंथ हाउस के अंदर आता है। अच्छा प्लेसमेंट है, आदमी मिल्क से जुड़कर कोई बिजनेस कर सकता है, डेयरी प्रोडक्ट से जुड़कर कोई बिजनेस करने के लिए बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन रहता है ये। ओवरऑल एक अच्छा प्लेसमेंट ही माना जाएगा जिसमें सारी चीज़ें जो होती है बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, बस वाइफ का नेचर थोड़ा सा अनस्टेबल बनाता है, बाकी सब चीज़ें अच्छी रहती हैं। अब Moon देखिए जब एट्थ हाउस के अंदर आते हैं तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा ट्रिकी कॉम्बिनेशन हमारा होता है, क्योंकि यहाँ पर जो चंद्रमा होता है, चंद्रमा का मरण कारक स्थान होता है, तो यहाँ पर जो मन होता है हमेशा अनसेटिस्फाइड रहता है। इंसान का जो मन है हमेशा अनसेटिस्फाइड रहेगा, हमेशा इंसान का मन जो है वो दुखी रहता है, इंसान कभी भी किसी भी बात से खुश नहीं होता, हमेशा सैड रहता है, डिप्रेशन की तरफ भी ऐसा जो पर्सन है वो जा सकता है। तो ऐसे पर्सन को देखिए रेगुलरली प्राणायाम करना चाहिए, क्योंकि देखिए नेचुरली शनि इसके कारक होते हैं। प्राणायाम अगर रेगुलरली ऐसा पर्सन करेगा तो शायद उसको नेगेटिव थॉट्स ना आए। और ऐसे पर्सन को देखिए हनुमान जी की ब्लेसिंग्स भी लेनी चाहिए, क्योंकि देखिए एट्थ हाउस कहीं ना कहीं केतु ग्रह का भी कारक ग्रह होता है। प्राणायाम करेंगे तो शनि इंप्रूव हो जाएंगे, हनुमान जी की भक्ति करेंगे तो केतु ग्रह से बहुत ज्यादा इंप्रूव होंगे। ये करेंगे तो चीजें थोड़ी नॉर्मल हो सकती हैं, वरना आठवें घर का जो चंद्रमा है इसके रिजल्ट्स अच्छे देखने को नहीं मिलते। मरण कारक स्थान का चंद्रमा होता है। एस्ट्रोलॉजी सीखने के लिए अच्छा कॉम्बिनेशन है ये, लेकिन मन को स्ट्रेस एंजाइटी से बचा के रखेंगे तो बहुत ही ज्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। Moon अगर नाइन्थ हाउस में अगर हमारे आ जाता है, देखिए नाइन्थ हाउस में अगर हमारा चंद्रमा है तो किस तरह से हमें रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अगर चंद्रमा देखिए नाइन्थ हाउस के अंदर आ जाता है तो ऐसा पर्सन जो होता है देखिए स्पिरिचुअलिटी को बहुत अच्छे से फॉलो करता है। स्पिरिचुअलिटी की तरफ ऐसे पर्सन का मन बहुत अच्छा रहता है, गुरु की तरफ ऐसे पर्सन का मन बहुत अच्छा रहता है, डिवाइन की तरफ ऐसे पर्सन का मन रहता है। ऐसा पर्सन बहुत ज़्यादा प्रिंसिपल्स वाला होता है, ऐसा पर्सन बहुत ज़्यादा धर्म को फॉलो करने वाला होता है। तो इन सारी चीज़ों में जो ऐसा पर्सन है उसका बहुत ही अच्छे तरीके के साथ में इंटरेस्ट रहता है। स्पिरिचुअलिटी है, गुरु है, डिवाइन है, प्रिंसिपल है। बॉस के साथ में भी ऐसे पर्सन का एक स्पेशल टाइप का रिलेशन होता है। और अगर चंद्रमा अच्छा है, जुपिटर वीनस की दृष्टि है, तो बॉस के साथ भी अच्छा रिलेशन रहेगा। ऑफिस में जो एनवायरनमेंट है, ऑफिस एनवायरनमेंट भी ऐसे पर्सन का जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये भी एक अच्छा प्लेसमेंट है, क्योंकि देखो देखिए ये जो हाउस होता है ये भी डिवाइन ब्लेसिंग्स का ही हाउस होता है हमारा जो नाइन्थ हाउस होता है। तो डिवाइन ब्लेसिंग्स यहाँ पर भी हमें मिलती हैं। चंद्रमा नाइन्थ हाउस के अंदर आ जाता है तो यहाँ पर भी हमें डिवाइन ब्लेसिंग दिलवाता है।
अब अगर हम अगर हमारा Moon देखिए टेंथ हाउस के अंदर आ जाता है तो किस तरह से रिजल्ट आएंगे। अभी Moon टेंथ हाउस के अंदर आ गया तो कहीं ना कहीं देखिए जो ऐसा पर्सन है उसका जो मन है बहुत ज़्यादा प्रोफेशन के अंदर जाएगा, वो प्रोफेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा ऐसा पर्सन सोचेगा, अपनी जॉब के बारे में ऐसा पर्सन बहुत ज़्यादा सोचेगा, करियर के बारे में ऐसा पर्सन बहुत ज़्यादा सोचेगा। लेकिन जो चंद्रमा है यहाँ पर अपना दिग्बल जो है वो लॉस कर देते हैं। चंद्रमा फोर्थ हाउस में दिग्बल ये होता है, दिग्बल यहाँ पर लॉस हो जाएंगे तो चंद्रमा थोड़ी वीक पोजीशन के अंदर यहाँ पर आ जाते हैं, जिसकी वजह से ये भी जो करियर है, करियर के अंदर थोड़ी सी इंस्टेबिलिटी हमें देंगे, करियर के अंदर इंस्टेबिलिटी रहेगी। और आप खुद जरूर चेक करिएगा जितने कॉम्बिनेशन यहाँ पर बात कर रहे हैं अपने चार्ट में लगाकर, परिवार वालों के चार्ट में लगाकर, जो प्रिडिक्शंस यहाँ पर हो रही है, जैसे Moon किसी का टेंथ हाउस के अंदर है, करियर आपको अनस्टेबल मिलेगा। अगर चंद्रमा की दशा चल रही है, अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा में जाकर चेक कर लीजिएगा, इंसान का करियर आपको अनस्टेबल मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर चंद्रमा का दिग्बल लॉस हो जा रहा है। कंफ्यूजन की स्टेट चंद्रमा यहाँ पर क्रिएट कर देंगे इंसान के करियर के अंदर, प्रोफेशन के अंदर, जो कि अच्छा नहीं रहेगा। तो थोड़ा सा देखिए इसमें क्या करना चाहिए हमें, यहाँ पर इस तरह का है तो हमें शनिदेव की आराधना करनी चाहिए, सैटर्न की आराधना करनी चाहिए, हमें काफी डिसिप्लिन के अंदर आ जाना चाहिए और हमें हार्डवर्क करना चाहिए, क्योंकि हार्डवर्क और डिसिप्लिन के अंदर अगर हम आ जाएंगे तो चंद्रमा यहाँ पर हमें अच्छे रिजल्ट देना शुरू कर देता है। ओवरऑल ये भी थोड़ा ट्रिकी पोजीशन है, जैसे आठवें घर में ट्रिकी पोजीशन था, टेंथ हाउस में ट्रिकी पोजीशन है। आपका मन तो करेगा प्रोफेशन में, जॉब में, करियर में लगेगा, लेकिन जब चंद्रमा के पास पावर नहीं होगी तो वो वीक हो जाएगा। तो चंद्रमा को आपको मजबूत करने के लिए देखिए आप पर्ल भी पहन सकते हैं, चंद्रमा को मजबूत करने के लिए आप व्हाइट थिंग्स को कंज्यूम कर सकते हैं, इन सबसे चंद्रमा जो है वो मजबूत अवस्था के अंदर आपके आ जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा इलेवेंथ हाउस के अंदर किसी के अगर आ जाते हैं तो अब चंद्रमा देखिए इलेवेंथ हाउस के अंदर है हमारे अगर, तो ऐसे पर्सन के मन के अंदर देखिए बहुत ज्यादा डिजायर्स होती हैं। डिजायर्स में ऐसे पर्सन के अंदर बहुत ज्यादा होती है, मन के अंदर ऐसे पर्सन के अंदर ये हमेशा सोचता है कि मेरी इनकम बहुत ज्यादा अच्छी रहे, मेरे को मटेरियल गेन बहुत ज्यादा अच्छे हों। ऐसा पर्सन जो होता है हमेशा चाहता है कि कुछ ना कुछ लाइफ के अंदर चीजें जो है वो पूरी होती रहे, मेरी इनकम भी हमेशा अच्छी रहे, बैंक बैलेंस भी मेरा हमेशा अच्छा बना रहे। ऐसे पर्सन के फ्रेंड्स बहुत अच्छे होते हैं और काफी ज्यादा फ्रेंड्स ऐसे पर्सन के होंगे। बट अगर Moon टेंटेड है यहाँ पर, देखो मंगल और राहु के साथ अगर Moon आ गया तो यहाँ पर ये बैड कंपनी भी इंसान को दे सकता है, मतलब ऐसे दोस्त आपके बन जाएंगे जो शायद नहीं बनने चाहिए। ये भी यहाँ पर चंद्रमा इलेवेंथ हाउस के अंदर अगर होता है तो कंडीशन दे सकता है। अच्छे प्लेनेट के साथ में है अच्छे रिजल्ट देगा, खराब प्लेनेट के साथ में तो उतने अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। और ऐसा जो पर्सन है वो मासेस के लिए काम करना चाहता है, हमेशा पब्लिक की सर्विस में भी ऐसे पर्सन का जो मन है वो रहता है, लेकिन डिजायर्स ऐसे व्यक्ति के मन के अंदर बहुत होती हैं। अब चंद्रमा देखिए अगर ट्वेल्थ हाउस के अंदर आ जाता है किसी का, तो जब चंद्रमा ट्वेल्थ हाउस के अंदर आ जाता है तो ये देखिए सबसे पहली बात तो विदेश जाने के योग बनाता है, यानी कि फॉरेन कंट्री में जाने के ये योग बनाता है इंसान के चार्ट के अंदर। उसके साथ में ये जो प्लेसमेंट है इंपोर्ट एक्सपोर्ट में भी इंसान का मन करता है कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़ के कोई काम कर लें। ट्रैवलिंग करने का ऐसे पर्सन का बहुत ज़्यादा मन करता है, ट्रैवलिंग से जुड़कर ऐसे पर्सन का मन करता है। लेकिन कहीं ना कहीं ये इंसान को ना थोड़े से बैड ड्रीम्स भी देता है, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस में ड्रीम्स का हाउस है, चंद्रमा वहां चला गया तो थोड़े से ड्रीम्स इंसान को उतने अच्छे नहीं आते। स्लीप इश्यूज भी ऐसे पर्सन को थोड़ा सा देखने को मिल सकता है। और ऐसा पर्सन देखिए फिलेंथ्रोपी के अंदर भी जा सकता है। अगर यहाँ पर चंद्रमा को थोड़ा सा जुपिटर वीनस का साथ मिल गया तो फिलेंथ्रोपी करना है, डोनेशन करना है, तो डोनेशन भी ऐसे पर्सन जो है, डोनेशन करना, फिलेंथ्रोपी करना, ये भी ये जो पर्सन है काफी अच्छे तरीके के साथ में करता है। और चंद्रमा जब यहाँ पर आ जाता है तो इंसान जो होता है देखिए एक्सपेंसेस भी ऐसे पर्सन के काफी ज्यादा हाई होते हैं, क्योंकि जब चंद्रमा ट्वेल्थ हाउस में आते हैं तो खर्चे भी इंसान के काफी ज्यादा कराते हैं। तो ये देखिए चंद्रमा की ट्वेल्व हाउसेस के अंदर हमने बात करी, कुछ इंपॉर्टेंट रेमेडीज की बात भी कर लेते हैं। चंद्रमा को इम्प्रूव करने की क्या क्या रेमेडीज हम कर सकते हैं। तो देखिए सबसे बहुत अच्छी रेमेडी है पर्ल पहनना। कोई भी पहन सकता है, बिल्कुल मत सोचिए छठे का मालिक है, आठवें का मालिक है, बारहवें का मालिक है, आप पर्ल पहन लीजिए और आपकी लाइफ के अंदर जरूर पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा उसका। बाकी देखिए आप इतना बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि मेरे चार्ट में ये मारक है, बाधक है, इसका मुझे स्टोन नहीं पहनना चाहिए। बिल्कुल पहनिए, आपको जरूर लाभ होगा। आप देखिए मंडे के दिन फास्टिंग कर सकते हैं। मंडे के दिन फास्टिंग करना बहुत अच्छा एक रेमेडी रहता है चंद्रमा को इम्प्रूव करने का। मंडे के दिन में आप वाइट थिंग्स को डोनेट कर सकते हैं। वाइट थिंग्स को डोनेट करना भी जो है बहुत ही अच्छा उपाय है, चंद्रमा इससे भी बहुत अच्छे तरीके के साथ में मजबूत होते हैं। उसके साथ में आप देखिए वाइट क्लोथ्स पहनिए, जितने ज़्यादा वाइट क्लोथ्स पहनेंगे उतना ज़्यादा आपका Moon जो है मजबूत होगा। आप मेडिटेशन करिए, मेडिटेशन करने से जो है Moon बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। मेडिटेशन ज़रूर करिए। आप जो है वो फ्लूट म्यूजिक सुनिए, आप यूट्यूब पर टाइप करिए फ्लूट म्यूजिक, फ्लूट म्यूजिक आ जाएगा, फ्लूट म्यूजिक सुनिए, इससे मन बहुत ही अच्छे तरीके के साथ में शांत होता है। आपका डीप ब्रीदिंग करिए, डीप ब्रीदिंग भी बहुत अच्छा उपाय है, इससे भी जो चंद्रमा है बहुत ही अच्छे तरीके के साथ में शांत होते हैं, अच्छे उपाय देते हैं। मदर की ब्लेसिंग लीजिए, मदर की ब्लेसिंग लेना भी देखिए बहुत अच्छा उपाय रहता है। गंगा स्नान करिए, गंगा डिप लेना भी बहुत ही अच्छी रेमेडी है चंद्रमा की। और अगर ये सारी देखिए नेचुरल रेमेडीज के बाद में अगर हम सेलेस्टियल रेमेडीज की बात करें तो चंद्रमा का जो बीज मंत्र है, बीज मंत्र भी हम फॉलो कर सकते हैं, चंद्रमा का बीज मंत्र भी पढ़ सकते हैं, उससे भी हमें बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। तो ये सारी रेमेडीज भी हम कर सकते हैं, चंद्रमा इससे हमारा इंप्रूव हो जाएगा। रेमेडीज कब करनी है? जब चंद्रमा टेंटेड हो, शनि के साथ, राहु के साथ, मंगल के साथ बैठा हो, या फिर शनि मंगल राहु उसे देख रहे हो, तो ये रेमेडीज आप जरूर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। और जैसा कि हमने बात करी, सिक्स वीक jyotish फंडामेंटल कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं, बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं, ओनली ट्वेंटी सीट्स हम फॉलो कर रहे हैं और काफ़ी सारे रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुके हैं। तो अगर आप बिगिनर हैं, एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, या फिर आप एस्ट्रोलॉजी सीख चुके हैं बट एक बार फिर से आप उसे आप स्ट्रगल कर रहे हैं एस्ट्रोलॉजी में अच्छा करने के लिए, तो ज़रूर ये कोर्स ज्वाइन करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर बेनिफिट होगा, काफ़ी चीज़ें लर्न करने को मिलेंगी। और जैसा कि हमने इसके अंदर बात करी, हंड्रेड प्लस प्रिडिक्शंस आप ज़रूर सीखेंगे कोर्स के अंदर करना, फिफ्टी प्लस प्रैक्टिस चार्ट्स रहेंगे, हंड्रेड प्लस astrology रेमेडीज भी आपको प्रोवाइड की जाएंगी इस कोर्स के अंदर। सो, अ, ज़रूर आप इस कोर्स को ज़रूर प्लान करिएगा ज्वाइन करने का। Thank you so much for watching this video. कोई प्रश्न है, अपना चार्ट अगर आप शेयर करना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप अपना कॉम्बिनेशन शेयर कर सकते हैं, डेफिनेटली उसके ऊपर हम आपको गाइडेंस ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। Thank you so much for watching this video. नमस्कार।